नमस्कार साथियों, और आप सभी का Literature Lovers में बहुत बहुत स्वागत। मैं हूं ए के एस राजवीर, और आज दोस्तों आज की क्लास में मैं आपको एक बढ़िया सी पोएम पढ़ाने वाला हूं, william wordsworth की टेबल टर्न। बहुत ही अच्छी पोएम है और मतलब ये समझिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो बहुत ही जरूरी है और आपके वेरियस एग्जाम्स में कई बार पूछी जाती है। तो इन सभी बातों का ध्यान रख करके आज मैं इस पोएम को पढ़ा दूंगा। और अगर बाय द वे इस पोएम के पूरे वीडियो को आपने देख लिया तो मैं इस बार के लिए, इस बात के लिए एश्योर हो जाऊंगा आने वाला एक भी क्वेश्चन आपसे गलत नहीं होगा। तो देखिए एक इंटरेस्टिंग बात तो ये मैं कर लूं कि सबसे पहले अगर आप इस चैनल पर नए आए हो तो एक बार इसे Subscribe जरूर कर लीजिए, और अगर आप पुराने हैं तो वैसे Subscribe किए होंगे, प्लीज यहां पर क्लिक करके Subscribe करके All Notification ऑन कर लीजिएगा सो दैट आपको ऑल अपडेट्स आती रहें। तो चलिए फिर इस पोएम को हम लोग शुरू करते हैं। दोस्तों ये जो पोएम है बेसिकली जिसकी मैं आपसे बातचीत करने वाला हूं, तो ये पोएम किस तरह की पोएम है सबसे पहले इसी पॉइंट पर बातचीत कर लेते हैं। देखिए william wordsworth की पोएम द टेबल tables turned, ये इसका टाइटल हुआ। ये पोएम पब्लिश्ड हुई थी 1798 के टाइम पीरियड में। 1798 के टाइम पीरियड में इस पोएम का पब्लिकेशन हुआ था। वैसे अगर इस पोएम की मैं बातचीत करूं तो यहां पर दो चीजें आपको नजर आती हैं। एक तो नॉलेज जो बुक्स से आपको मिलता है, यानी कि बुक्स वाला नॉलेज जिसे बोलें कि बुकिश नॉलेज, और एक नॉलेज जो आपको नेचर देता है। वैसे मैं आपको बता दूं कि william wordsworth एक नेचर पोएट थे, हमेशा नेचर को ही प्रेज किया है अपनी पोएम्स में। तो यहां पर वो कहना चाहते हैं कि जो नेचर से आपको नॉलेज मिलता है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है इन कंपैरिजन टू बुक्स, यानी बुक्स का जो नॉलेज है वो बड़ा कमजोर पड़ जाता है। ये तो पहली बात है जो आपको देखने को मिलने वाली है इस पोएम में। टोटल आपको 32 लाइंस मिलती हैं और इस पोएम में एक स्टेंजाइक पैटर्न फॉलो किया गया है जिसे बेसिकली हम लोग बैलेड स्टेंजा पैटर्न कहते हैं। क्वार्टेन है ये, चार चार लाइन आपको देखने को मिल जा रही हैं, इसी को हम लोग बैलेड स्टेंजा के नाम से जानते हैं। तो ये पैटर्न का पैटर्न है इस पोएम का। बाकी एक एक चीज जो आएगी, चाहे वो डिवाइसेस हो कुछ भी हो, हम सब कुछ कवर अप करेंगे। इस पोएम में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन वर्सेस की मतलब जो मॉडर्न टाइम, जो रोमांटिक टाइम पीरियड था, उन दोनों चीजों को भी थोड़ा सा दिखाया गया है। ये मैं आपको बता दूं कि पोएम 1798 में ही आई थी, लिरिकल बैलेड का पहला पब्लिकेशन उसी टाइम पीरियड में हुआ था। तो लिरिकल बैलेड में ही ये पोएम 1798 के टाइम पीरियड में लिरिकल बैलेड में ही इसका पब्लिकेशन भी हुआ था। तो ये तो एक बेसिक जानकारी थी। आइए अब इस पोएम को हम लोग शुरू करते हैं।
So up up my friend and quit your books और surely you will go grow double. Up up my friend and clear your looks, why all this toil and trouble. दोस्तों ये जो लाइन है, पहली लाइन यहां से शुरू हो रही है, पहला स्टेंजा बेसिकली आपका शुरू हो रहा है। पहले स्टेंजा से किस तरह की आपको चीजें नजर आती हैं, तो फर्स्ट ऑफ ऑल इस पर हम लोग चर्चा कर लेते हैं और समझ लेते हैं। वन मिनट, थोड़ा सा मुझे छोटी सी चीज है, बस देख लेते हैं, बस वन मिनट के लिए प्लीज। ओके, हाँ हो गया। So up up my friend and quit your books. यहां पर जो पोएट है वो डायरेक्टली क्या कहना चाहता है, अप अप माय फ्रेंड, अरे उठो उठो। यहां पर बेसिकली अप अप का मतलब है कि आ, किसी अपने फ्रेंड को यहां पर एड्रेस करते हुए वो कह रहे हैं कि अरे यार बस छोड़ो यार, है ना, जैसे बोलते हैं ना, छोड़ो माय फ्रेंड, मेरे प्यारे मित्र छोड़ो। And quit your books, books को क्या करो, इनको लीव करो, छोड़ दो। और surely you will grow double. और अगर तुम बुक्स के साथ वैसे ही चिपके रहे, किताबी पन्ने पलटते रहे, और श्योरली तो निश्चित रूप से यू विल ग्रो डबल, तुम क्या हो जाओगे, मतलब तुम्हारी दशा यही होगी कि तुम अपनी उम्र से ज्यादा डबल दिखने लगोगे, है ना। यस, यानी कि तुम बर्डन से बहुत ही ज्यादा तुम पर बर्डन हो जाएगा कहीं ना कहीं। अप अप माय फ्रेंड, अरे यार हरी अप, उठो उठो मेरे मित्र, and clear your looks. Clear your looks यहां पर क्या कहने का मतलब है, क्लियर योर लुक्स का मतलब है बहुत ही सिंपल कि थोड़ा सा अपने एक देखने के नजरिए को थोड़ा और भी शार्प करो, और भी बेहतर करो। इससे क्या होगा, इससे यह होगा कि why all this toil and trouble, up up my friend and clear your look, अरे उठो उठो और थोड़ा सा एक बार देखो तो, why all this toil and trouble, क्यों इतनी सारी परेशानियां क्यों, why this all toil and trouble, why you are working so hard. Toil and trouble basically है ना, टॉइल एंड ट्रबल मतलब इतना ज्यादा हार्ड क्यों। एक टॉइल एंड ट्रबल करके लाइन आपको वहां पर भी मिलती है, आपको ध्यान होगा, जो विलियम शेक्सपियर का वर्क है ना Macbeth, double double toil and trouble fire burn and cauldron bubble, तो वहां पर ये लाइन नजर आती है ना, टॉइल एंड ट्रबल। दूसरी चीज यहां पर आप ये भी देख सकते हो कि टॉइल एंड ट्रबल, तो यहां पर आपको एलिटरेशन टी का जो है, है ना, यस, टी की रिपीटिशन आपको नजर आ रही होगी, आ रही है ना, बिल्कुल टी की रिपीटिशन। आगे की लाइन देखिए, the sun above the mountains head, सूरज क्या है, सूर्योदय हो चुका है, और माउंटेन्स हेड मतलब माउंटेन से भी ऊपर वो दिखने लगा है। अ फ्रेशनिंग लस्टर मेलो, आगे कहते हैं अ फ्रेशनिंग लस्टर मेलो, और सूर्य की जो किरणें हैं वो क्या हो चुकी हैं, फैल चुकी हैं सूर्य की किरणें। Through all the long green fields has spread, पूरे हरे भरे मैदानों पर फैल चुकी हैं। Through all the long green fields, दूर दूर तक जो लंबे घास के मैदान है हरे, उन सब जगह पर फैल चुकी है। His first sweet evening yellow, और आप ये भी कह सकते हैं कि उस ग्रीन फील्ड के बाद फर्स्ट स्वीट इवनिंग येलो, फिर शाम भी आती है, वो तो आप समझते ही हैं कि वो भी आएगी। तो यहां पर इनके कहने का मतलब है कि ये सब कुछ हो चुका है, सूर्योदय हो चुका है, सूर्यास्त भी, इवनिंग का समय भी हो चुका है, सूर्य मतलब सूर्य की रोशनी हुई और उसके बाद इवनिंग हो गई। आगे कहते हैं, देखिए बहुत इंटरेस्टिंग लाइन है और जो कहते हैं वो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा प्लीज, मैं थोड़ा और जूम इन कर देता हूं। Yes, the line is books it is a dull and endless endless strife. कहते हैं कि अगर बुक्स की बात करो मेरे मित्र, इट इज अ डल तो मतलब ये तो बहुत बोरिंग है, एंड एंडलेस स्ट्राइव और अंतहीन संघर्ष। किताबों में लगे रहो, नॉलेज लेते रहो, कितना नॉलेज लोगे। Come hear the woodland linnet, आओ मेरे साथ, come and hear the woodland linnet, और तुम इस वुडलैंड लिनेट, इस लिनेट बर्ड की आवाज को सुनो। How sweet his music on my life, कितना सुखद, कितना सुखद म्यूजिक है इसका, और उस म्यूजिक का इफेक्ट जो मेरी लाइफ में है। एंड या हाउ स्वीट हिज म्यूजिक, कितना बढ़िया म्यूजिक है, कितना सुंदर, कितना मनोरम म्यूजिक है उसका। On my life there is more of wisdom in it. और अगर बात करो ना मेरे जीवन की, तो मुझे बुक्स से ज्यादा इसमें बुद्धिमत्ता नजर आती है, इस बर्ड के सॉन्ग को सुनने में, इस बर्ड के सॉन्ग को एंजॉय करने में। मुझे बुक्स से कहीं ज्यादा इसमें ज्यादा आनंद आ रहा है। There is more of wisdom in it, बहुत ही इसमें विजडम है अगर सुनोगे अच्छे से तब। एंड देन लेटर ऑन देखिए, and hark how lithe the throstle sings, and hark listen, hark का मतलब है बेसिकली यहां पर listen, how lithe the throstle sings, कितनी प्रसन्नता से थ्रोस्टल बर्ड गा रही है। How lithe the throstle sings, he too is no mean preacher.
तो अगर तुम बात करो ना उस थ्रोस्टल की, she is also not a mean preacher, है ना। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं, पता है बहुत ही इंटरेस्टिंग फिगर ऑफ स्पीच का यूज किया गया है, डबल निगेटिव। कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि जब कोई डबल निगेटिव हो, टू और नो, देखिए टू है तो टू भी निगेटिव वो लेकर के आता है sense, and then you can also see no, mean, mean भी आप समझ रहे हैं ना, वो निगेटिव वर्ड ही है। तो यहाँ पर आप मुझे ये बताएँगे figure of speech comment box में अगर आपने मेरी पोएम पढ़ी है, क्योंकि मैंने पिछले वाले भी वीडियो में आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, इस वाले में भी एक क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूँ। Come forth into the light of things, कहते हैं कम फोर्थ, अरे थोड़ा सा आगे आओ यार, into the light of things, और चीजों को प्रकाश में देखो, समझने की कोशिश करो। Let nature be your teacher, और प्रकृति को अपना शिक्षक बना लो, क्योंकि बहुत कुछ सिखाती है प्रकृति। आगे सुनेंगे ना लाइंस, बहुत ही इंटरेस्टिंग लाइन है, एग्जाम में बहुत आती है वो वाली, ये भी वैसे है। Come forth into the light of things, यानी कि कम फोर्थ, आगे आओ, into the light of things, और चीजों को प्रकाश में देखो और उनको समझने की कोशिश करो। Let nature be your teacher, और प्रकृति को तुम अपना टीचर बना लो, प्रकृति को अपना टीचर बना लो। She has a world of ready wealth, our minds and heart to bless. आगे कहते हैं नेचर के रिगार्डिंग कहते हैं वो Wordsworth, she has a world of ready wealth. प्रकृति के पास पता है क्या है? शी हैज अ वर्ल्ड, उसके पास एक ऐसी दुनिया है प्रकृति के पास, ऑफ रेडी वेल्थ, जो ऑलरेडी तैयार है, खजाना है एक ज्ञान का खजाना। Our minds and heart to bless, और ये जो खजाना है ना ज्ञान का, इससे हमारा मस्तिष्क, mind and heart to bless, और जो हमारा हृदय है वो प्रसन्न हो जाएगा। ये प्रकृति के पास एक ऐसा रेडीमेड वेल्थ है, ऑलरेडी प्रीपेयर्ड है, और वो क्या है जो हमारे मस्तिष्क और हृदय को दोनों को क्या करेगा, बहुत कुछ देगा, पूर्णतया खुशी देगा, है ना। स्पॉन्टेनियस विजडम ब्रीद्ड बाय हेल्थ, पता है प्रकृति से क्या मिलता है? स्पॉन्टेनियस विजडम, स्पॉन्टेनियस विजडम समझ रहे हैं? एक मतलब यह समझ लीजिए, स्पॉन्टेनियस बिल्कुल धारा प्रवाह, एक ऐसा विजडम ब्रीद्ड बाय हेल्थ जो हमें स्वास्थ्य से मिलता है। ट्रुथ ब्रीद्ड बाय चीयरफुलनेस, और सच जो ब्रीद्ड बाय चीयरफुलनेस, जो हमारी प्रसन्नता में ही नजर आता है, वो सब कुछ मिलता है कहाँ से? प्रकृति से, because it has a ready wealth. इस लाइन का यह मतलब है। एक बार मैं दोस्तों आपको इस लाइन का और भी मतलब क्लियर क्लियर कर देता हूँ थोड़ा सा, है ना, बिल्कुल। आइए, सो दैट कि मतलब कोई भी ऐसा ना हो कि एक भी क्लियरिटी की कमी कोई रह जाए। She has a world of ready wealth, यानी प्रकृति के पास कैसा वर्ड है जो एकदम रेडी वेल्थ है, मतलब समझ लीजिए प्रीपेयर्ड है। Our minds and heart to bless, और हमारे मस्तिष्क और हृदय को उससे बहुत कुछ मिल सकता है, विजडम बहुत कुछ मिल सकता है। Spontaneous wisdom breathed by health, और पता है एक अच्छा विजडम जो जबरदस्त विजडम, विजडम है कैसे आता है? वो हमारे लिए स्वास्थ्य से आता है। क्यों? जब आप प्रकृति में रह करके कार्य करते हैं तमाम सारे, आपको स्वास्थ्य लाभ होता है। प्रकृति में जब आप घूमते हैं, सुबह के टाइम मॉर्निंग वॉक करते हैं, पेड़ पौधों फूलों को आप देखते हैं, तो उससे भी आपको बहुत कुछ मिलता है। ट्रूथ ब्रीथड बाय चीयरफुलनेस। और आगे की जो लाइन है, आगे की लाइन और भी इंटरेस्टिंग है, बढ़िया है। This is a kind of truth breathed by cheerfulness, जो हमें प्रसन्नता से मिलता है। ये बात बिल्कुल सच है कि हमारा, जिस कहते हैं ना कि एक प्रसन्नता जीवन का एक अमूल्य धन है। इंसान अगर प्रसन्न है तो क्या उसको कमी है, है ना। कहते हैं कि अगर आप छोटी सी थोड़ा सा भी है आपके पास, आप खुश हैं तो आप सबसे हैप्पीएस्ट प्राणी माने जा सकते हैं। आगे देखिएगा, ये लाइन आपके एग्जाम में बहुत आती है, डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में आती है। One impulse from a vernal wood may teach you more of man, of moral evil and of good than all the sages can. इस पूरे स्टेंजा का जो मतलब है बहुत ही बढ़िया है। One impulse from a vernal wood, मतलब एक ऐसी इच्छा शक्ति है ना, one impulse from a vernal wood, एक ही इच्छा शक्ति, प्रकृति की अगर एक छोटी सी इच्छा शक्ति हो, और वो भी कब की, वर्नल वुड। वर्नल वुड का यहां पर जो मतलब है वो है स्प्रिंग से, यानी कि अगर एक स्प्रिंग सीजन की एक इंपल्स, छोटी सी impulse may teach you more of man, एक मनुष्य से भी कहीं ज्यादा सिखा सकती है तुम्हें, यानी प्रकृति मनुष्य से भी कहीं ज्यादा आपको सिखा सकती है। पोएट के कहने का मतलब है, वर्ड्सवर्थ के कहने का मतलब है। और किसके बारे में पता है? Of moral evil and of good. क्या मोरल है, क्या इविल है, of moral evil and of good than all the sages can. और पता है आपको किसके बारे में सिखा सकती है प्रकृति इतना बड़ी बढ़िया? मोरालिटी के बारे में, इविल के बारे में, गुडनेस के बारे में, then all the sages can.
इतना than all the sages can, जितना कि सेजेस महान साधु संत महात्मा आपको सिखा सकते हैं। Than all the sages can, प्रकृति आपको बहुत कुछ सिखा सकती है, मतलब है मींस प्रकृति इज, जो नेचर है, that is not a mean preacher, really a wonderful preacher, और बहुत बढ़िया नॉलेज, नॉलेज आपको जो है प्रकृति दे देती है। ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। One impulse from vernal wood may teach you more of man, of moral evil and of good than all the sages can. अगर आप एमए या बीए स्टूडेंट हैं तो पता है आपको ये लाइन कोट करनी चाहिए आपके आंसर में, you will get really wonderful marks. आगे आइए, sweet is the lore which nature brings, पता है sweet is the lore which nature brings, our meddling intellect misshapes the beauteous forms of things. Sweet is the lore, पता है वो लोरी कितनी स्वीट होती है, कितनी मधुर होती है, विच नेचर ब्रिंग्स, जो प्रकृति हमारे लिए लेकर आती है, जो प्रकृति हमारे लिए लेकर के आती है ना, वो बहुत स्वीट होती है। Our meddling intellect misshapes the beauteous forms of things. लेकिन हमारा जो मेडलिंग इंटेलेक्ट है, हमारा जो खुराफाती दिमाग है ना, मिसशेप्स, गड़बड़ कर देता है, मिसशेप कर देता है उनको, मतलब अच्छे शेप में नहीं रहने देता। The beauteous forms of things, चीजों की सुंदरता को। मेडलिंग इंटेलेक्ट, हम लोग खुराफाती दिमाग, भाई हमें तो मतलब कितना भी अच्छा हम लोग तो इधर मॉडिफाई कर लेंगे, कार लाएँगे मॉडिफाई करेंगे, है ना, कुछ भी चीज करेंगे, like that. Misshapes the beauteous forms of things, we murder to dissect. आगे कहते हैं कि पता है हम लोग कहीं ना कहीं इनका क्या करते हैं, कत्ल कर देते हैं, बचरिंग कर देते हैं। We murder to dissect. Yes, हम लोग इनको कहीं ना कहीं हमारा जो इंटेलेक्ट है, वी मर्डर टू डिसेक्ट। ये सारी चीजें, यानी कि जो प्राकृतिक चीजें हैं उनसे छेड़छाड़ करके, अगर प्राकृतिक स्वीट इज द लोर, मतलब जो प्रकृति स्पॉन्टेनियस, स्पॉन्टेनियसली जो चीजें करती है, प्रकृति में परिवर्तन हो, तमाम सारी चीजें हो, तो वो बहुत अच्छा होता है। Sweet is the lore which nature brings, यानी प्रकृति में बसंत का मौसम आए, अगर हम लोग चाहें कि हम बसंत का मौसम लें तो हम नहीं वो कर सकते। प्रकृति जो लेकर आती वो अलग ही चीज है, है ना, नेचुरल बारिश। Our meddling intellect misshapes the beauteous forms of things, लेकिन जो हमारा मिडलिंग इंटेलेक्ट है, जो खुराफाती दिमाग है, कहीं ना कहीं वो क्या करता है, मिसशेप कर देता है सुंदर से सुंदर चीजों को। वी मर्डर टू डिसेक्ट। और इस तरह से हम लोग क्या करते हैं पता है, ये जो खत्म करते हैं अपना काम मेडलिंग इंटेलेक्ट लगा करके, कहीं ना कहीं वो प्रकृति के उस स्वचलित काम का एक तरह से हनन है, खत्म कर देना है उसे। आगे कहते हैं देखिए, enough of science and of art. देखो एक बात कहूं, कहते हैं कि बहुत हो गया साइंस और आर्ट के बारे में। Enough of science and of art.
तमाम सारी बातें हमने साइंस और आर्ट की कर ली, तमाम सारा कुछ करके देख लिया। Enough of science and of art, close up those barren leaves. Books को कहा है गाइस those बैरन लीव्स, ये टाइटल भी है एक नॉवेल का। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा those बैरन लीव्स ये किस राइटर की नॉवेल का टाइटल है, है ना। The, uh, basically the novel written by whom, those barren leaves, ये टाइटल यहाँ से लिया गया है, एग्जाम में कई बार पूछा जाता है आपके। Close up those barren leaves कहते हैं कि उन बैरन लीव्स को क्लोज कर दो। Come forth and bring with you heart, साथ आओ मेरे, and bring with you heart, और अपना हृदय लेकर के चलो, दैट वॉचेस एंड रिसीव, और एक ऐसा हृदय जो विनम्र हो, वॉचेस एंड रिसीव, उस प्रकृति की सुंदरता को देखने के लिए और प्रकृति से बहुत कुछ सीखने के लिए जो विनम्र हो। Enough of science and art, यार साइंस और आर्ट के बारे में बहुत पढ़ चुके यार। Close up those barren leaves, book के पन्नों को कहते हैं, उन बैरन लीव्स को बंद करो किताब को। कम फोर्थ, आओ मेरे साथ, and bring with your heart, और ऐसा हृदय अपना रखो दैट वॉचेस एंड रिसीव, कि जो देखे प्रकृति में और तमाम सारे इंप्रेशंस को रिसीव करे। दोस्तों ये जो पोयम है बहुत इंटरेस्टिंग पोयम है, मैंने पूरी कोशिश की है आपको समझाने की, हो सकता है कि थोड़ी बहुत मिस्टेक भी हो गई हो समझाने में, है ना। तो मैंने अपना बेस्ट ट्राई किया है कि मैं आप तक अपनी बात जो भी है वो मैं पहुँचा दूँ और आपको समझा सकूँ। यहाँ पर अगर मैं बातचीत करूँ कि राइमिंग का पैटर्न क्या है इस पोएम में, तो राइमिंग के पैटर्न को आप देख सकते हैं कि जैसे बुक्स है, लुक्स है, डबल है, ट्रबल है, तो आप समझ ही सकते हैं कि ये ए हो जाएगा, ये बी हो जाएगा, ये हो जाएगा ए और ये हो जाएगा बी। कंटिन्यूअसली इसी राइमिंग पैटर्न को फॉलो करती हुई ये पोएम चलती है, ठीक है। अब रही बात जैसे कि यहाँ पर फिगरेटिव अगर कोई भी, अ, किसी भी टाइप का figure of speech and all use किया गया है तो वो सिर्फ आप पढ़ करके ही पता कर सकते हैं। वैसे इमेजरीज बहुत अच्छी यूज किया है, अ, अ, वर्ड्सवर्थ ने, और खास करके इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के उस पैटर्न को भी यहाँ पर शो करने की कोशिश की है william wordsworth ने इस पोएम के थ्रू। तो मैंने अपना डिस्क्रिप्शन जो मेरे बेहतर और बेस्ट ऑफ बेस्ट माइंड में था तो मैंने बताने की कोशिश की है, है ना। यस, और एक और चीज है जो यहाँ पर मुझे नजर आती है, मैं देख करके आपको बता देता हूँ। <clears throat> One impulse from vernal wood, yes. So basically यहाँ पर आप जो देख रहे हैं ना, अप अप ये वाला पार्ट और ये वाला, तो ये बेसिकली एनाफोरा का पार्ट कहलाता है। जब भी इस तरह का कोई रिपीटिशन होता है तो वो एनाफोरा का पार्ट कहलाता है। एलिट्रेशन तो यूज ही किया है, एलिटरेटिव लाइंस हैं, और साथ में वो जो बताया था ना मैंने कि जैसे जो रिपीटिशन होता है।
टॉयल एंड ट्रबल वाला, तो ये रिपीटिशन भी आपको देखने को मिल जाता है। So thank you so much. बस इस पोएम में इतना ही, बाकी अगली क्लासेस में फिर से मिलूंगा। आप सभी को मेरा नमस्कार। और अगर कोई मिस्टेक हुई हो इस क्लास के दौरान तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट करूंगा उसे कमेंट बॉक्स में जरूर ड्रॉप कीजिएगा। मैं उसे कंसीडर करने की पूरी फुल कोशिश करूंगा कि मैं उसे कंसीडर कर पाऊं, है ना। So thank you so much. और हाँ, आप UGC NET गाइस, आप बहुत सारे जो कोर्सेज हमारे TGT, PGT, UGC NET, SET exam, grade one, grade MP grade one, assistant professorship exams के लिए अगर आप कोर्सेज लेना चाहें तो ये नंबर दिए हुए हैं, यहां पर आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं अपना नाम और कोर्स का नाम, आपको कोर्स के रिगार्डिंग जानकारी जरूर आ जाएगी। Thank you so much. और आपसे रिक्वेस्ट होगा कि प्लीज इस चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा अपने हित के लिए, है ना। बहुत सारी चीजें कंटिन्यूअसली आपको मिलती रहती हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। अपना ख्याल रखिएगा।